जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप SSC CHSL 2023 में अपना score Card कैसे देख सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से। जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता है SSC CHSL 2023 का रिज़ल्ट आउट किया जा चुका है। अब यहाँ पे दोस्तों आप लोगों का score Card आ चुका है। आप score Card कैसे देखेंगे वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। तो आप लोग स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल एंड तक वीडियो को देखना ताकि आपके वीडियो सही से समझ में आ सके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बस आपसे यही कहना चाहता हूं कि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको जाना है एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ। यहाँ पे दोस्तों आपको रिजल्ट का सेक्शन देखने को मिल जाएगा। आपको रिजल्ट वाले कॉलम पे जो है क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद यहाँ पे आपको सीएचएसएल वाले कॉलम पे जो है क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या है आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप सबसे पहले देखेंगे कि यहाँ पे एक तो आपको रिज़ल्ट की एक नोटिस देखने को मिलेगी और ये रिज़ल्ट जो है जो लिस्ट दी गई है वो देखने को मिलेगी और यहाँ पर क्लिक हर का ऑप्शन आएगा तब आप अपना score Card देख पाएंगे। तो score Card कब तक आएगा इसको लेकर के अभी तक फ़िलहाल कोई अपडेट नहीं है, लेकिन दोस्तों जल्दी आपका score Card भी आ जाएगा। दो से तीन दिन में आपका score Card आ जाएगा। जैसे ही score Card आता है हम आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कर देंगे कि आप अपना score Card कैसे देख सकते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है कि आप अपना रिज़ल्ट कैसे देखेंगे और यहाँ पे लिस्ट कैसे देखेंगे। साथ ही साथ रिज़ल्ट और लिस्ट के आने के बाद score Card जब भी आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा।